Hello everybody, my name is Monalisa Fauzdar and my school name is Salkia Vikram Balika Vidyalaya and my training provider name is ORION EDUTECH PVT LTD. हम लोग का आज का टॉपिक है अंडरस्टैंड द कस्टमर प्रॉब्लम या अंडरस्टैंड द कस्टमर कंप्लेंट्स। मतलब कस्टमर का जो कंप्लेन होता है, जो प्रॉब्लम होता है, वो हम लोगों का, हम लोगों को समझना। तो इनमें से हम लोग पॉइंट कवर करेंगे identify the concern of the customer, मतलब कस्टमर क्या चाहते हैं वो हम लोगों को पहले जानना चाहिए। उसका जो नीड है, उसका जो रिक्वेस्ट है, वो कंप्लेन के वजह से या फिर कंप्लेन के ऊपर बेस करके या फिर उसका रिक्वेस्ट के ऊपर भी बेस करके हम लोगों को वो कंसर्न कर रहना चाहिए हम लोगों को उसका प्रॉब्लम के ऊपर। तो पहले हम लोगों को जो करना होगा, identify the concern of the customer. Customer का जो कंसर्न है, कस्टमर किस कारण से, किस वजह से वो डिस्टर्ब है, किस वजह से वो लोग मतलब कंप्लेन किए हुए हैं, वो क्या चाहते हैं, ये हम लोगों को पहले आइडेंटिफाई करना होगा। तो एक Field Technician जो होते हैं वो रिस्पॉन्सिबल होता है, जो इंस्टॉलेशन होता है, कोई भी रिपेयर करना होगा डिवाइस या फिर मेंटेन करना होगा कोई भी कंप्यूटर और उसका जो Peripherals है, उसका जो बाकी अदर्स पार्ट्स होता है, वो सब रिपेयर करना या फिर इंस्टॉल करना, ये सब रिस्पॉन्सिबिलिटी रहता है एक Field Technician का। जब कोई काम पहले एलोकेट किया जाते हैं, मतलब ठीक किया जाते हैं, जब कोई काम ठीक हो जाते हैं वो, तो फिर उसके बाद इंपॉर्टेंट होता है कोई भी Field Technician का, तो जो रिक्वायरमेंट है कस्टमर का, जो रिक्वायरमेंट होता है कस्टमर का, वो वाला कस्टमर के साइड से जाने से पहले वो ठीक से जानना चाहिए। मतलब कस्टमर का जो लोकेशन है उसी लोकेशन में जाने से पहले उसका जो प्रॉब्लम होता है, उसका वो क्या चाहते हैं, वो उसका जो रिक्वायरमेंट है वो हम लोगों को पहले समझना होगा। उसके बाद वो एनालाइज करना होगा हम लोगों का, मतलब हम लोग मतलब जो Field Technician है उसको, तो उसके ऊपर डिपेंड करके एक प्लान ऑफ एक्शन हम लोगों को फिक्स करना होगा। तो जो प्लान ऑफ एक्शन फिक्स करेंगे वो हम लोग सोचेंगे, वो उसके ऊपर हम लोग काम करेंगे, वो कस्टमर के साइट या लोकेशन से जाने से पहले। तो वहाँ पर जाने से पहले हम लोगों का जो मेन टास्क होता है Field Technician का, तो वहाँ पर दो मेन टास्क होता है कोई भी Field Technician का। जैसे यहाँ पर दो मेन टास्क, जैसे न्यू इंस्टॉलेशन में कुछ टास्क होता है या मेंटेन और रिपेयर करने के लिए कुछ टास्क या कुछ रोल रहते हैं।
तो पहले हम लोग जानेंगे न्यू इंस्टॉलेशन के में कौन-कौन सा पॉइंट इन्वॉल्व है। जैसे कि पहले वाला पॉइंट होता है कैरी द नीडेड इक्विपमेंट्स, जो ज़रूरत के अनुसार, मतलब जो जो इक्विपमेंट्स, जो जो मतलब टूल्स, जो मैनुअल या फिर जो वारंटी, जो कार्ड होता है वारंटी कार्ड, ये सब हम लोगों को कैरी करके लेकर जाना होगा। उसके बाद हम लोगों को काम हो जाने से पहले, हो जाने के बाद हम लोगों को बिल या इनवॉइस तो हम लोग तो लेकर घूमेंगे, क्योंकि अगर कोई कोई नया वाला पार्ट्स वहाँ पर जाके हम लोग कुछ सर्विस करने गए, रिपेयर करने गए, मगर वहाँ पर जाके कुछ पार्ट्स ऐसा लगा कि गड़बड़ हो रहा हो गया है, ऐसा ही गड़बड़ हो गया कि वो रिपेयर नहीं हो सकते, तब उसको रिप्लेस करना होगा। अगर रिप्लेस करना होगा तो मतलब एक नया वाला पार्ट्स को लगाना होगा, तो फिर उसका एक बिल होगा। इसीलिए हम लोगों को बिल या इनवॉइस को नया वाला कुछ पार्ट्स ख़रीदने के लिए वो कैरी करके लेकर जाना होगा। मतलब कस्टमर जब रिप्लेस करेंगे कोई भी पार्ट्स, तब उसका बिल बनाने के लिए बिल और इनवॉइस हम लोगों को लेकर जाना होगा। Confirm the address and inform about the time of visit, मतलब हम लोगों को कस्टमर के लोकेशन पर या साइट पर जा, जाने से पहले हम लोगों को इन्फॉर्म करना होगा कस्टमर को कि वो कब, किस टाइम पर वो घर पर रहेगा, या फिर उसका जो ऑफिस है या फिर उसका कोई दूसरा लोकेशन कोई भी हो, तो वहाँ पर वो कब अवेलेबल रहेगा, मतलब कब वहाँ पर जा, मतलब जाने से कस्टमर को कोई तकलीफ़ नहीं होगा। सेकंड पॉइंट मेंटेनेंस और रिपेयर। तो इनमें भी कुछ पॉइंट्स जो इन्वॉल्व होता है, जैसे कि हम लोगों को पूछना होगा, हम लोग मतलब कस्टमर के पास जो जाते हैं, Field Technician जो है वो पूछेंगे सर्विस, रिपेयर, मेंटेनेंस और जो एएमसी होता है उसके बारे में। मतलब जो डिवाइस को या फिर जो इंस्ट्रूमेंट को हम लोग ठीक करने जा रहे हैं, रिपेयर करने जा रहे हैं, वो पहले कभी सर्विस हुआ था कि नहीं, कभी रिपेयर हुआ कि नहीं, उसका मेंटेनेंस कैसे होता है, ये सब हम लोगों को जानना होगा। ये सब इन्फॉर्मेशन हम लोगों को कलेक्ट करना होगा। और जो A M C, A M C का मतलब होता है एनुअल मेंटेनेंस चार्ज, ठीक है, जो इक्विपमेंट्स जो यूज़ कर रहे हैं, वो जो डिवाइस यूज़ कर रहे हैं, उसका ए एम सी वो किया हुआ है कि नहीं, ये सब हम लोगों को जानना होगा। सेकंड पॉइंट होता है carry the required tools and equipments parts, मतलब जो जो इक्विपमेंट्स, जो जो पार्ट्स, जो जो टूल्स ज़रूरत होगा वो ठीक करने के लिए, रिपेयर करने के लिए, वो सब हम लोग कैरी करके लेकर जाएंगे उसी लोकेशन पर, मतलब कस्टमर का साइट साइट पर।
उसके बाद हम लोगों को पूछना होगा, एकदम लास्ट पॉइंट जो है कस्टमर को फ़ोन करके उसका जो एड्रेस है वो हम लोगों को कंफर्म करना होगा कि उसका एड्रेस जो हम लोगों को कंप्लेन लेने लेने वक्त वो रजिस्टर में रजिस्टर किया गया है, वो एड्रेस हम लोगों को फिर से कंफर्म करना होगा और उसको इन्फॉर्म करना होगा कि किस टाइम पर हम लोग जा रहे हैं। तो ये सब करने के लिए कुछ पॉइंट्स होता है जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है। कस्टमर का जो साइट है वहाँ पर जाने से पहले, जहाँ मतलब इंस्टॉलेशन के इंस्टॉलेशन से पहले या फिर रिपेयर करने के लिए वहाँ पर जाना होता है, तो उसी से पहले कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है जो हम लोगों को याद में रखना चाहिए। जैसे कुछ एक्टिविटी होता है जो हम लोगों को जाने से पहले कंप्लीट करना चाहिए। जैसे कि पहले वाला पॉइंट होता है जो न्यू रिक्वेस्ट होता है, मतलब पहले रजिस्टर किया गया है, फिर कस्टमर फ़ोन करके कुछ नया वाला रिक्वेस्ट वो फिर लॉन्च किया है, तो हम लोगों को वो चेक करना होगा कि कोई नया वाला रिक्वेस्ट या फिर कुछ कंप्लेन फिर से रजिस्टर हुआ कि नहीं कस्टमर के तरफ से। सेकंड पॉइंट हम लोगों को देखना होगा कि कस्टमर का जो रिक्वेस्ट है या फिर जो कंप्लेन है, तो उसके ऊपर बेस करके उसका जो लोकेशन है वहाँ तक पहुँचने के लिए हम लोगों को एक रूट प्लान सोचना होगा, जो शॉर्टकट भी होगा, जो करेक्ट भी होगा। ऐसा कुछ रूट प्लान वहाँ तक पहुँचने के लिए हम लोगों को प्लान करना होगा। सेकंड पॉइंट, थर्ड पॉइंट होता है रिपेयर करने के लिए जो चीज़ हम लोग रिपेयर करेंगे पहले तो हम लोगों को उस प्रॉब्लम को ठीक से जानना होगा, फिर हम लोग जानेंगे उसका सल्यूशन। तो हम लोगों को कुछ प्रॉब्लम, कुछ रिपेयर करने के लिए क्या प्रॉब्लम हो रहा है डिवाइस पर, ये पहले हम लोगों को जानना होगा। उसके बाद फोर्थ पॉइंट है, हम लोगों को कस्टमर को फ़ोन करके कंफर्म करना होगा कि कस्टमर, कस्टमर का साइट पर जो Field Technician है वो कब जा रहा है, कब जा रहा है, मतलब हम लोग कब विजिट कर रहे हैं, वो विजिटिंग टाइम को इन्फॉर्म करना होगा। फिर फिफ्थ पॉइंट है, हम लोगों को कैरी करके लेकर जाना होगा। हम लोगों को जितना सारा टूल्स, जितना सारा इक्विपमेंट्स हम लोगों को इंस्टॉल करने के लिए या रिपेयर करने के लिए ज़रूरत होता है, ये सब हम लोग साथ में लेकर जाएँगे। उसके बाद कस्टमर जो प्रॉब्लम, मतलब जो रिक्वेस्ट और जो प्रॉब्लम वहाँ पर रजिस्टर किया गया है, वो हम लोग कस्टमर को फ़ोन करके, कस्टमर को ग्रीट करके हम लोग, आ, हम लोग ठीक करेंगे, कंफर्म कर लेंगे, या फिर वहाँ पर जाके ये काम दोबारा करना होगा। कस्टमर के साइट पर भी जाके हम लोग कस्टमर को ग्रीट करेंगे, हम लोग बोलेंगे उसको किस काम के लिए हम लोग आए हैं, फिर हम लोग उसका जो प्रॉब्लम है वो हम लोग पहले कंफर्म करेंगे, उसके बाद हम लोग उसका जो प्रॉब्लम है वो ठीक करना शुरू करेंगे।
उसके बाद हम लोग रिपेयर मतलब करने के लिए हम लोगों का कुछ पॉइंट्स जो जानना होता है, वो होता है वारंटी स्टेटस। मतलब जो डिवाइस हम लोग ठीक करने गए हैं वो तब तक वारंटी पीरियड में है कि नहीं, ये हम लोगों को जानना होगा। या फिर जो डिवाइस हम लोग मतलब रिपेयर करने गए हैं उसी डिवाइस में कुछ एएमसी किया हुआ है कि नहीं, ये भी हम लोगों को जानना होगा। तो ये था सेवन पॉइंट, जो इम्पोर्टेंट सेवन पॉइंट है हम लोगों को कस्टमर का जो लोकेशन है, जो साइट है, वहाँ तक पहुँचने से पहले हम लोगों को ये सब प्लान करना होगा। Thank you.